नमस्कार ABC चनल में आपका स्वागत है मैं हूं सक्षिन श्रिवास्तोर आप मेरे साथ देखेंगे आजमगर से जुड़ी ख़बरें आजे ना लेते हैं आज की खास ख़बरों पर ख़बर के प्रयोजक हैं पिंट बरूची एक्सप्रेस रिस्टोरेंट नियर नगरपाल का चोरहा सिविल लाइन बंधारोट आजमगर दिली और पंजाब का जायका अब आपके शहर में गोमती ग्रामेड निधी बैंक निवेश और सिक्रूर लोन के लिए समपर करें परडाइज इंटरेशनल स्कूल हिरापटी आजमगर अडमिशन ओपन प्ले ग्रूप क्लास 10 सिवियसी पैटर्न सर्मुते पपलिक स्कूल हरवन स्कूर आजमगर अडमिशन ओपन और होटल पार ग्रीन सिधारी आजमगर आजमगर जिले के अतरौलिय अथाने के गाँ में जो सरके टूटी हुई है उन पर आर्च सी सी लगाई जा रही है वागाँ की बाग की साफ सफाई की जा रही है मौके पर कारकरम स्थल पर हेली पैड निर्मार कार जोर शोर से जारी है मही साफ सफाई के लिए करमचारियों को लगाए गया सुरक्षा के चले कि सर 1990 में राजनाज सिंग विपक्ष के नेता थे उस समय प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार थी प्रदेश के मुक्यमंत्री मुलाहम सिंग यादो थे उसी समय 1995 में भैरोपुर गाव निवासी राजीव सिंग जो आई एस थे राजनाज सिंग ने अपनी ब समाता सरस्वती सिंग का निधन 19 मैं 2030 को हो गया था इस बात की सूचना पर भारत की रक्षामंत्री अपनी बेची के घर भैरोपुर 31 मैं को आने वाले हैं बदादें कि राजीर सिंग का मूल निवास इस्थान अत्रॉलिया पुर्वा है जो जमिदारी की आरूप उपरां बैरोपुर में आकर अपना आश्याना बना दिया पर यह नेता और भारत के रक्षामंत्री मानिराना जी का कारीक्रम भैरोपुर गाउं में हो रहा है उसी संद्र में हम सब यहाँ इकठा है और स्बीली यहां इसका जाइए दिया सटाइक्ष्म पारवार्य कारीक्रम में आ रहे हैं त्ष्मीभोज में और प्सेंद्ध के हम सब की भी जिमेदारी है और भारती जनता पार्टी के सारी कारकरता इसमें उपस्तित रहेंगे और सुरच्छा विभाद के भी और हमारी जिले के सारे अधिकारी भी इसमें ब्यौस्था में लगे हैं मनोयोग से उसलिए आज हम सभी कठा हुए हैं और वो तैयारी सब दो प्रदेश जानता है कि वानी राजनाजी उसको बेटिक तरह मानते हैं और हम सब का सभाग्य है कि इस सत्रूलिय विधान सभाग की धरती तो उसका पदार्पन हो रहा है और हम लोग बड़े ही खुशी मन में हैं कि उनका स्वागत करेंगे और उनका जो भी कारिक्रम हो उस आजमकण में हिंदी पत्रकारिता दिवस की अफसर पर सिविल से तमसा प्रस कलब में गोशडी कायूजन किया गया जूसमें पत्रकारों इस दिन के महत्रप के साथ हिंदी पत्रकारिता के प्रभाव और चनौतियों पर चर्चा की पुरबान चल विश्विध इयले जौन प्रवक्ता दिग्विजर सिंग्राथोर ने बताये कि वर्ष 1826 में आज ही के दिन पंडित जुगल किशोर ने उदंत मारतंड नाम से पहरे हिंदी के समाचार पत्र का प्रकाशन किया था इसलिए आज के दिन को हिंदी पत्रकारिता दिवस के रूप में मनाया जाता है तब से लेकर आज तक करीब 200 वर्ष के इतिहास में पत्रकारिता ने कई पड़ाव पार किये समाचार पत्रों से लेकर वेब पत्रकारिता ने नए आयाम हासिल किये लोगों की उमीदों पर खरे उतरे इस्थानी समाचारों को वैश्वेक स्थर पर तेजी के साथ लाए गया इसके अलावा दिगवजा सिंग राथखोर ने पत्रकारों के रिए कारिशाला की जरूरत पर भी बल दिया उन्होंने कहा कि तमाम ने लोग वैप पत्रकारता के माध्यम से इस छेतर में जुड़ रहे हैं लेकिन उनको शुरुआतिया जरूरी ग्यान नहीं है जिसके लिए उनको प्रशुचित होना जरूरी है पत्रकारता के लिए क्या-क्या बुन्यादी जानकारी होनी चाहिए इसके बारे में उन्होंने बिंदुआर समझाया कारिकरम का संचालन कर रहे वरिश पत्रकार विजयाद और देवरत ने कहा कि लोगों को पत्रकारता से काफी उम्मीदे हैं ये पैसे कमाने का जर्या नहीं बलकि आम लोगों के उद्देशों को आवाज को उठाने का शशक्त माध्यम है पुरु समीता ने लोग शामल रही पत्रकारिता को संब्रिद बना रहे हैं और नई पीड़ी इससे बहुत बड़े अस्तर पर जुड रही है जहां तक हिंदी पत्रकारिता की बात है तो हिंदी पत्रकारिता ने समाज को एक जूट रखने में और आम आदमी के मुद्धों को राश्री अस्तर तक पहुंचाने में अपनी बहुत बड़ी भूमिक आदा की है और आज के समय में जो छेत्री अवे पत्रकारिता है इसका एक नया दौर चल लहा है और छेत्री अवे पत्रकारिता हिंदी भाषा के द्वारा जो आम आदमी है जो ग्राउंड लेफल की जो बात है उसको वैस्वी कस्तर पर पहुचा रही है यह बहुत सुखद है और जहां कोई लोगों को बहुत बहुत सब्सक्राइब है कि पत्रकारिता कि बेरोजगारी दूर करने का कोई माध्यम नहीं है यह जोकिंग का काम है और समाज को हमसे बहुत उम्मेदें रहती है कि अभी-कभी हम उनकी उम्मीदों पर खरे भी नहीं कर पाते हैं लेकिन हमारी कोशिस होनी चाहिए कि हम जन्ता से जुड़ करके उनकी क्या पेक्षायं हैं लुक्त हमको शासन और प्रसाशन तक पहुंचाना चाहिए क्योंकि हम एक माध्यम हैं दोनों के बीज की एक कड़ी है और इस कड़ी का जब हम किने कार्णों से दुप्योग हो जाता है कि या सही सही मुझें करते हैं तो गाली सुनने का काम करते हैं वार्ट फ्रीडम इंडेक्स में सर्क दिन गिलावर्ट होती चली जा रहे हैं तो यह किस तरह से आज के यूर पीडिस को आगे बढ़ा सकती है रिसक अस्थानों पर हम पहुच्छ सकते हैं भारत के अस् काम करना पड़ेगा और निश्चित तवर से आज की वाओं के सामने बहुत तुनलतिया हैं कि उनको अपने पैयवाद को भी चलाना है हां कि उनको अपने सामाजिक दरए और काम भी करना है कभी कभी इस्तित यह आ जाती है कि आपका पोई बहुत करीभी यह उसी खिला पोई समचार आ गया है हम आप उस वह क्या करें गें उसमें निश्चित तौर से जो सही बात हो उसको रखिए और दोनों पक्चों को रखिए तो आपके इस्तिती बहुत किलियर रहेगी हत्या के मुकदमे में सुनवाई पूरी करने के बाद अदालत नी चारा रोपियों को आजीवन कारवास अदा प्रतेप को 25 जार रोपे अर्थदंड की सजा सुनाई है ये फैसला अपर सतर निया अदीश पास ट्रैक कोट नमबर दो रमेश चंदर की अदालत नी मंगलवार को सुनाया अब यूजन पक्ष की कहानी के रुसार वादी मुकदमा राम बचन चौहान निवासी सरदार पूर्थाना मिहनगर के दरवाजे के सामने 15 नमबर 2017 की शाम सारी 5 बजे बरवासागर गाओं के निवासी मुकेश के मुटर साइकल लालता बढ़ाई के लड़के से लड़ गए तब वादी मुकदमा का पौतर रवी उर्फ गंजा लालता बढ़ाई के लड़के को उठा कर ले गया और दवाई लाज कराया रवी ने मुकेश को मुटर साइकल ठीक से चलाने की नसीहत दी जिससे मुकेश नाराज हो गया इसी रंजीश के करण लगवग एक घंटा बाद उदैसिंग और फकरिया पुतर बंचराज मुकेश पुतर अच्छिलाल नंदलाल पुतर मेवा लाल तथा पंकच पुतर छोटे लाल ने रवी को घेल लिया और उसके उपर चाकों से हमला कर दिया रवी को बचाने पहुचे महेश और विकास को पूरी तरह से मारा गालों को स्पताल ले जाब्दी समय रास्ते में ही रवी की मौत हो गई पुलिस से पाँ जाच पूरी करने की बाद सभी आरोपियों के वरद चार्जशीट न्याले में प्रेशित कर दी दोनों पक्षों को सुनने की बाद अदालत ने उदै सिंग और फकरिया, मुकेश, नंदलाल तता पंकच को आजीवन, कारवास तता पचीस जारों पेरत दंड की सजा सुनाई अभियोजन पक्ष की तरफ से ADGC विकरम सिंग, पर्टेल, प्रमोद पांडे तता वंश गुपाल सिंग ने पैरवी की जिलादिकारी विशाल भारदवाच की अदेस्ता में मंगलवार को कलिक्ट्रेज सभागार में जिलासारक सुरक्षा समिती की बैठक कायोजित की गी जिलादिकारी ने कहा कि उत्तरप्रदेश परिवहन निगंग की बसों की चेकिंग विशेश अभियान चला कर की जाए उन्होंने कहा कि नादिकरित संचालन मालवाहनों तथा ओवर लोडिंग वैसे मालवाहन एवं ट्रैक्टर ट्राली जिसमें सवार यां बैठाई जा रही है उनका चनहांकन करते हुए उनके विर्द आवशक कारवाई करना सोने शित करें उन्होंने कहा कि वहाँ चलाती समय हेलमेट सीट बेल्ट ना लगाना वो मुबाइल फोन का प्रियोग करना और स्पीडिंग गलस साइड ड्राइविंग ड्रंक एंड ड्राइविंग के लिए अभियान चला करवाणों की चेकिंग करते हुए कारवाई करना सोने शित करें जिलादिकारी ने पीडिकारी एवं अधिशाषी अधिकारी निगरपालिका को निर्देशित किया के एनेच 220 एनेच 233 एवं नगर छेतर में जो भी ब्लैक स्पॉर्ट चिन्हित किये गए वहाँ पर प्रिकॉशन बोर्ड स्थापित कराना सोने शित करें जिलादिकारी पीड़डी के संबंदी तदिकारी को निर्देश दिये कि सड़कों पर जो भी स्पीड ब्रेकर बनाए जाएं वो मानक के अनुसार होने चाहिए विभागवार बलैक स्पॉर्ट जो चिन्हित किये गए उसमें कितने बलैक स्पॉर्टों पर सुधारात्मक कारवाई की गए वं कितने पर अवशेशेस के रिपोर्ट बना कर रपर जिलादिकारी वित्त एवं राजस्प को उपलब्द कराना सुलिशित करें इसी के साथ जिन सड़कों पर दुरगटनाय जादा हो रही है या संभावना हो उनको ब्लैक स्पार्ट में चन्हित करते हुए प्रतिमार रेपोर्ट तयार करा पर जिलादिकारी को प्लब्द कराना सुरशित करें इवं कितने रिक्षा बिना पंजुकरत हुए चल रहे हिसकी रिपोर्ट औ प्लब्द कराएं उन्हों इयो नगर पालिका को निर्देशदे की शेहर छेत्र में जन्स्थानों पर टेमपो टैक्सी स्टैंड बनाए गये उन्हीं निर्धारे तिस्थानों पर वहनों की पार्क तनकारवाइसों ने शित की जाए। लड़की के परजन से कहा कि दहेज में अंगूठी माला नहीं मिला और वो लड़की को बना लेकर ससुराल पहुच गया। तनकारवाइस माई को रातरी लगबग नौबजी पहुची शादी की सभी रस्मी धूमधाम से की गए। सुबर जब कोहबर की रस्म का समय आया तो दुला कोहबर में जाने से मना कर दिया और जाकर गारी में बैठ गया। दुला दुला को लेकर चला गया लेकिन दर्वाजे पर रखा सारा समान लड़के वाले नहीं ले गया। आदे रास्ते जाने के बाद दुला ने दुला के परजनों को फोन कर कहा कि दहेज में अंगूटी माला नहीं मिला है। और वो लड़के को पुनले कर ससुराल पहुच गया। नए दिली में इश्या लीडर्शीप अवार्ट समाहरो का यूजन किया गया। समाहरों में विबिनेच शेतर के अध्याशता करने वाले प्रतनी दी अध्याश को सम्मानित किया गया जिसमें मुखे रूप से बिजनेथ, हेल्थ केर और एजुकेशन शामल थे। मुखे अधिती बॉलिवूर अभिनेतरी एवं पूर्वर राजिस सभाथ सांसा श्रीमती जयापर्दा के शुबातों से एक्टिव लाइव स्टाइल कलब आजमगर को बेस्ट लाइव स्टाइल कोच आफ दे येर का परसकार मिला। एक्टिव लाइव स्टाइल का प्रतंधित्व कर रहे है एक्टिव वर्ल्टीम अनी सिद्धी की को अवार्ड प्रॉप करने का अफसर मिला। परसकार मिलने से इनके शुब चिंतकों में हर्श व्यापत है। इस मौके पर नीज सर ने कहा कि हमें ये जो परसकार मिला हैं हम उसके लिए सबी ग्रूप लीजरों का भार व्यक्त करते हैं और उन्होंने बताया कि हम अपने ऑनलाइन और आफ लाइन क्लबों के मादिम से पूरे भारत और विदेशों में सेवा दे रहे हैं। इस मौके सेवाओं में जीवन शैली कोचिंग विजन प्रबंदन पोशर जागरुपता कसरत योग और ध्यान के साथ साथ तनाव प्रबंदन और वैक्तिगत विकास शामिल हैं। अपने ऑनलाइन और आफ लाइन क्लबों के मादिम से पूरे भारत और विदेशों में सेवा दे रहे हैं। अध्यच मंडल कमलाराय मंगले देश यादो वगुलाब महरया ने किया। पूंजी पत्यों को दे रही है किसानों को अपनी जमीन वब गाउ बचाने के लिए लड़ना होगा। प्रदेश दिश इम्तियास बेग ने कहा कि आने वाली समय में किसान सभा एमस्पी की गारंटी दसजार रुपे मासिक पिंशन महंगाई किसानों की कर्जमा फ्यारी सवालों पर गाउ गाउ जाकर जागरन करके व्यापक स्तर पर आंदोलन चलाएगी और लोगों को अपने प्रदेश द्वारा प्रस्तुत की गे रिपोर्ट की समीक्षा करते हुए त्रिलोकिनाज जी अलाल यूगेंदर सिंग रामचंदर यादो नेता यादो महिंदर यादो सजीत यादो रामाग्या यादो ने अपना अपना सुझाव किया समीलन में 23 सदस्यों की एक कमिटी बनाएगी जिसमें त्रिलोकिनाज अध्यच गुलाब मौर्या महमंत्री सर्वसमती से चुने गए साथी समर सिंग विजर सिंग उपादेच वजियलाल राम नेत यादो सचिफ चुने गे इसके साथ याद जून से घाज़पुर में होने वाले तीन दिवसियर प्रदेश समीलन के लिए 25 सदस्यों को प्रतनिधी के रूप में चुना गया अंतमेर राम अजोर यादो पूरमंत्री हीरलाल पूरु पादेच राम लखनलाल सिंग वश्रिकान सिंग जैप्रकास राय के निधन पूमिनिट का शोग सभाकर गतात्मा की शांती के लिए प्रात्मा की गई इस अफसर पर भागपाद किसान सभग के साथ ही वह जुक्ति है कि पूरा देश में समयलों का दर शल रहा है हर तिन सार के बाद वारिन या समयलन होता है उसकी पहले प्रदिशु का समयलन होता है उसी की कली में उत्तर प्रदेश किसान सभा का प्रदेश सम्मेलन गाजी पुजनपद में आठ नव दस जून को प्रस्तावित है आठ जून को एक बहुत बड़ी किसान पंचाइत होगी भारती जनता पाटी को छोल करके सारे दन के प्रत्मिजियों को बुलाया गया है किस तरह किसानों के समस्या तो अनेक हैं जिसे चीनी मीन का सवाल चुट्टा जैनुटों का सवाल दाइव यह के महाई का सवाल सरकार कहते है कि हम दरिन दुगुणा कर देंगे उसका सवाल कुछह एव तक हो नहीं पाया सरकार कहती है कि आम धरीन दुगुना कर देंगे, कर देंगे, पिछले टर्ण से मुदी जी जोगी जी कर दो चले आ रहे हैं, जैकि सच्चाई है कि जो खेती में लगने वाला समान है, उसका दाम तिन गुना बढ़ गया, चार गुना बढ़ गया, डिय ती जो चार तो बाउ पूरा ही नहीं है, इन तमाम सवारों पर किसां तबा संगर्स करने का प्रयास कर रही है, कोशिस कर रही है, इस देश में तमाम किसां संगठों को एक साथ सबा करके, एक बढ़ा मुवमेंट चलाया जा, इस तरीके से दिल्ली बाडर पर तिन सबस्री दिन का अंदोलन चला किसी विले वापस करने के सवाल पर सरकार को जुकना पड़ा, लोग कहते थे कि सरकार पीछे नहीं है तेगी, लेकिन तीन सबस्री दिन बाड सरकार को जुकना पड़ा, उसी तरीके से आज नहीं का लोग पूरे देश में कोशिस की जा रही है, कि तमाम संगठों संगठों को एक मंच पर ला करके सरकारों को खिरा प्लडा जाए जिस तरीके से इस सरकार में मोजी की सरकार में जोगी की सरकार में जी बिएई इनकम टेकस एडी के माजियन सरकारा जारा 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 जो भाति जंत-पार्टी को छोड़ दे रहा है ज़से में जारा है जो भाजबाद के साथ चला जारा है वह साफ हो जारा है- इन समयदानिस संसा इसाओं का दुरत्यों की आ जारा है- इन तमाम मुद् Россा अब ये पून कारिकरम में लोकार पड़ किया लोकदाईटों की समारिका पुल्ट सर्यू बचाओ अभीयान की विश्य शांक है इसमारिका में बिछले वर्षो में मोल सर्यू पर किये गये कार उसके पर नाम लोकदाईटों रुद्वारा की जा रहे परयाएवरंन और नदियों के विशे में कारियों पर प्रकाश डाला गया ये समारिका अनुभव जन ये तत्थियों का संग्रा है जिसमें नदियों का अध्यान नदी की अविरुलता वनिर्मलता के कारक्तत्व तधन अध्यों पर यातरादी का विशे समारिका में रखा गया इस अफसर पर जलादिकारी ने कहा कि ये बहुती सराहनी एकारी है इस विशे के वैवहारी का नुभव को लोगदाइत्व ने अपनी स्मारिका में स्थान दिया इसमारिका के संपादक भवन ने बताये कि अब तक यानुभवू को इस समारिका में इस पेर रखा गया है कि नदियों एवं पर याविरण पर काम करने वाले लोगों के लिए ये काम आए इस लोकारपड कारिक्रम अपरजलादिकारी प्रिशाषन अनिलकुमार मुर्श्ट अपरजलादिकारी आजाद भगत सिंग एवन अधिशाशी अभियन्ता बारखंड मौल सर्यू बचाव अभियान की अभियानी अर्विन्द सिंग, विनोच सिंग, दीननाद, धीरज, गोर प्रफ सुधीर संतोष अरुन भुनीश्वर अंकुरान आदियु पस्तित रहे। रामायड काल में भगवान स्री राम विश्वामित्र के साथ यगी की रख्षा करने के लिए जिस नदी के दक्षणी तट से गये हैं वह मूल सर्यू हैं दोहजार उन्नीस के पुर्व, दोहजार अठारह नॉम्बर दिसंबर में हम लोगों ने काम सरो किया वुषके पुर्व उम्रित्य प्राय नदी थी, हमने अपने बशपन में उस नदी में सब कुछ देखा है होते हुए, लोग उसके स्याजमन किये हैं, अश्नान किये हैं, आज उसके हालत बहुत बुरी है और 2019 से लेकर अब तक नदी सूखी नहीं है अभियानियों के कारे करने के चलते यह साल महत्तव पुर्ण इसलिए है कि समाज के साथ राज खड़ा हुआ है प्रसासन खड़ा हुआ है और हम यह तो नहीं कह सकते कि नदी का धेर सारा काम हुआ है अभी हम लोग जितना चाहर है और उसको जीवंद बना रखने के लिए शासन और प्रशासन अस्ते से लोग दाईत तो ने जो अब तक इस पर कारे किया है उसी साब से 22 नाम वाली नदियां है और तीन नदियां है जिनका नाम करन नहीं हुआ है तो कुल मिला के 25 नदिया अभी तक हम लोगों को प्राप्त हो सके हैं अब मूल सर्जी बचाओ अभियान पर तो अस्थानी प्रशासन जिला धिकारी महोदे के जो भी सही होगा है नहीं हम लोगों को बजट की जरूरत नहीं है और हम लोग बजट की उमीद भी नहीं करते हम समाज से जुड़े करके समाज को भी दे दे ला है हमें किसी बजट की किसी भी भी भाग के बजट की जरूरत नहीं है नदी के आस्पास पांसो मीटर से किली मीटर की दूरी में दाइरे में जो जलस रोत हैं उन्हें पुर्ष से विक्षित कर लिया जाएं नदी के तटप्रांत पर रामायन कालीन और अस्थानी पौधे विक्षित कर दिया जाएं पंचवटियां लगा दी जाएं नक्षत्र वाटिकाएं लगा करते हुए प्रिशासन ये तैय करे कि नदी के आसपास के जो तटप्रांत हैं वो कभी किसी भी आहलत में परिवर्थित नहीं होगा देश का नाम चीन रेस्टरेंट पिंड बलूची एक्सप्रेस अब आपके शेहर में नियन निगरपाली का चराहा सिविल लाइन बंधा रोड आसमगड ग्यारा राज की 18 शेहरों में 62 रेस्टरेंट्स धूम मचाने के बाद 63 रेस्टरेंट आसमगड में पिंड बलूची एक्सप्रेस रेस्टरेंट में आपको मिलेगा नौर्थ इंडियन वेज और नौन वेज की लजीज और जाय के दार डिशिस रेस्टरेंट में उत्तर भारत खास कर दिल्ली व स्टाइल के वेज नौन वेज रेस्पी की विशे सौगात लजीज वेंजनों के शौकीन आजमगड वास्यों को मिलेगा दाल मक्षनी, दही कबाब, धाबा मतन चिकन अजवाइन का नौ खासवात आपके रुस्टरेंट का नया पता पिंड बलूची एक्सप्रेस नियर न अंख सर्वरी तौने अंट नियर थन एलाव सनौ प्रे की वेज खास चाल में बलूच बाद कर नाचंज बलूची एम।रम प्रट वेंज़ पर अग्राइंट जिगाधन लाडवस, चाल खास्मकॉ alltså बालड़ भर्णक्यत प्योग के लेज़ फूश एल पिर टान्जिज़ होटल पार ग्रीन हाइडिल चौराहा सिधारी आजमगर स्वच और आराम धायक एसी एंड नॉन एसी रूम्स 24 आर रूम सर्विस नॉर्थ इंडियन साउथ इंडियन चाइनीज इटैलियन विज एंड नॉन विज लजीज और जाकिदार वियंजन उचित रेट पर उपलब हाइडिल चौराहा सिधारी आजमगर पराइब बुझाइब बुझाड ? इंडियन विज पड़ाइड पर इंड लौ टाइड इंडियन विज आकटर बाइड पुच अब्नुक्रोल पर इंड एज एंडियन स्थ for overall development our branch kids paradise fun of learning playgroup section of paradise international school 200 plus design activity kids and play zone for kids paradise playgroup section